मलब रास्टर के लिए एक दिवार के अंदर चिना जाना राखों में जो इने पानी भी नहीं आना तो ये उस बारत मा की संतान और यहां का युवा जिसका उधान जो इने विदेशी लोग भी देते हैं तो मेरी उनसे अपील हैं कि वो अपने आपको पहचाने जागें और ज नमस्कार मैं हूँ अजब आरद्वा जो आप इसमें ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं और जिस प्रकार से चुनावी सर्वे और लगातार किसे ने किसी हम दिगज नेता से मुलाकात करवा रहे हैं पता है कि जो हर्याना के अंदर भी आने वाला जो विदान सभा हैं लेकिन सबसे ज़्यादा सरगर्मिया वो बारते जंता पार्टी की क्यों तेज हुई है क्योंकि हर एक विदान सभाक्षेतर से यदि हम टिकट की दावेदारी की बात करें कहीं 10 हैं कहीं 25 हैं कहीं 30 हैं कहीं 20 हैं कहीं 50 हैं तो टिकट की सबसे ज़्यादा दावेदारी जुड़े हुए हैं जिनने संग्ठन के साथ दिन रात एक ही है आज भी वो पार्ट्रे के साथ जीयों के तीओ कारीय कर रहे हैं हमने बात करता हूँ विदान सबाक्षेतर जेन से जो वरिष्ट नेता बारते जिन्ता पार्टी के स्वामी रागवानद आज हमारी खास राजनी तिक चर्चाएं इन से रहेंगे सबसे पहले तो स्वामी जी नमस्ते सर कैसे हो आप स्वामी जी सबसे पहले तो यही जाना चाहूंगा कि बारते जनता पार्टी जो दारा 370 तोड़ी है 35 से को गुजमू कसमीर से अटाया है आप भी काफी समय से बारते जनता पार्टी के हर्याना की उपादेक्स भी रही है और सन 2004 में आपने इसार लोकसभा से भी चुनाओ लड़ा है सन 2008 में भी आपने बजलनाल के खिलाफ आदमपूर से चुनाओ लड़ा है दिगज नेता रहें आप भी जे पी के दारा 370 तूटने पर आप शिदानतों के साथ जोड़े हो बारते जिनता पार्टे के दारा 370 तूटने पर क्या काना चाहेंगे सर आज इस वकत जो है ने इतनी अपार खुसी है कि जो सपना हमारे आदनी जो है नेताओं ने अटल जी है जैसे अड़वानी जी है यह मुरली मन और जोसी है यातरा भी तरंगा की लेके गए थे मानिय मोदी जी भी उनके साथ थे ये सपना साकार करने की जो परमात्मा ने नेताओं को सक्ती देई है मैं अर्दे से एक संत होने की नाते मेरे अर्दे में अपार खुशी तो है लेकिन संत होने की नातो बहुत दन्यवाद देना चाहूं कि जो कारिये जो इन्हें इतने वरसों से पढ़ा था और वो कारिये कोई नहीं कर सक्या मातर इसलिए ने किया के वोटों के उससे कदे तुम्हारा वोट ना खिसक जाए माँ बारती की चिंता करने वाड़े अगर नेता हैं तो बारती जनता पार्टी में है ये उसका दारा 370 जो तोड़ी ये उदाण है सर पार्टी अभी जैसे मैंने आपसे बात चीत की क्या होता ना कि जो व्यक्ति चुनाओ नहीं जीचता तो उसके मन के अंदर कहने की टीस होते है वो पार्टी को छोड़ी देता है दूसरी पार्टी में चला जाता है बार्टी जनता पार्टी से लंबे समय से आप जुड़े रहे हैं आज तक जुड़े रहे हैं क्या कारण है सर क्या पसंद पार्टी की नीतियां या फिर पार्टी के अंदर कोई ऐसा नेता आज भी आप उसके चरीतर पर जो चले हुए हैं क्या लगता सर बार्टी जनता प अपने आपको परिवार मानता है और मैंने बहुत इस बात में बहुत चिंतन किया चिंतन करने के बाद जstem पादिये जंता पादी को जोईन किया था एक संत है अगर कोई कदम जो ईने रखता है तो भूडा सोच बिछार के रखता है कि आपने बाना तो पहले है रास्टर का चिंतन दिमाग में भी है लेकिन एक मैंने देखे आप तो बाना लेके रास्टर का चिंतन कर रहे हो रेकि ये सीवल में रहने वाड़े नेता जो अमारे से भी ज़्यादा जो इन रास्टर की चिंता कर रहे हैं तो क्यों ना इस दल मे जो इनन का साथ दिया जाए इसलिए जो इने में बाती जंता पार्टी में मेरा अपना निजी स्वार कुछ नहीं है Eleiction जीते हैं ना जीते हैं लेकिन अपनी मर्यादा पे चलते रहे हैं मेरा ऐसा राष्टर के चिंतन के लिए ही आपने लगा कि एक मातर बारतिजन्ता पार्टी एक ऐसे पार्टी है जो राष्टर के चिंतन करती है इसलिए आपनी इसी के साथ आज तक आप जुड़ी रहे हैं सर अब कहते हैं कि एक मन के अंदर टीश होती है समाज के लिए कुछ कर गुजरने का अगज़बा होता है अब यदि हर्याना विदानस्वा चुनाव को बात करें जैसे जैसे नज़दी का रहा है अन्ना पार्ट आपने को पता ही है कि अन्ना पार्ट वेक जो नेता है पर उन्होंने पार्टि को जब यह दिखा न कि लाहर चली है बार्टे जंता पार्टी की लाहर चली है मोदी की लाहर चली है हर्याना के अंदर मुनोरलाल खट्र की लाहर चली है उन्ने ताओ के बारे में क्या कहना चाहेंगे सर ऐसा है परिवार बढ़ता है अच्छा लग मान के काम करना चाहता हूँ तो मैं इस सीज का विरोधनी करना चाहता हूँ आए प्रिवार बड़ेगा अच्छी बात है जितना बड़ा समू होगा जितने बैठ के ज्यादा चिंतन करके ने ऐसा मुझे नफरत नहीं है यह से चाहिए क्योंकि मैं तो चाहता हूँ वह यह बहुत बड़ा जो है एक दल बड़े और आज यह भी सचाही है कि खुसी है कि संसार में इसके मुकाबले में आज पार्टी नहीं है बार्जी जिनता पार्टी का जो संग्डन है इसके मुकाबले में कोई पार्टी नहीं है और उनको भी एक अवसर मिलेगा कि आप अथे सजन पुरसों के पास आए हो जो बिजारक हैं जैसे हमारे RSS के इतने त्यागी तपस्वी जिनका अपना नीजी जिवन में कोई स्वारत नहीं एक एक स्वास जो हैं उनका अरवकत तो माबारती के लिए लगता है उन लोगों को वो मिलेंगे उनके दर्सन करेंगे और दर्सन करने के बाद उनकी मुक से जो विचार और बानी सुनेंगे वो विचार कभी न कभी कि उनके भी अर्दे में जो इने घर कर जाएंगे तो इसलिए मुझे अच्छा लगेगा कुणबा बढ़ा हो और उन संसकारों से ओत परोत हो बिल्कुल मलब है उनसे मिलेंगे तो उत परोत संसकारों से होंगे मुझे खुशी है बहुत बड़ी असर असर हर्याना के अंदर बारते जंता पार्टी का नारा है कि अब की बार पचेतर पार आपको क्या लगता है कि जो लहर बनी है पहली बार है दो जार चुदा में हर्याना के अंदर बीजेपी की सरकार बनना अच्छे बहुमत से अब दो जार उननीस के अंदर एक ऐसा नारा छोड़ना की पचेतर क्या लगता आपको कितनी सीटे ले पाएंगी बाहर ते जन्ता पार्टी हमारे जो माननी हैं बड़े नेता हैं ने माननी है परदान मंतरी नरेंदर मौदी जी भाई अमीच्या जी जो हमारे डेस के आज ग्रे मंतरी है और संक्ठन का काम करने में तो उनका मकाबला नहीं है यनि जो आकलन उनके अंतकर में पहले चिंतन करके आता है यह वो सला तो सबसे लेते हैं बिल्कुल और जो निकाडते हैं जिसी लोग सबा में कितनी सीट आएंगी पहले उनने ऐसा अंधज़ था आज भी जो वो अपनी तरफ से नहीं बोल रहे है कोई यह सोचे भी है इंकार की बात कर रहे है बारती जनता पार्टी बाड़े नहीं यह जनता की आवाज जनता की आवाज को जनता के सामने बारती जनता पार्टी की नेता बता रहे हैं ये सचाई है कि अब की बार कुछ भी हो सकता तो आपके कहने का भी प्राय है कि ये बारते जनता पार्टी जो प्चितर पार करी है ये अभीमान ने सौवब इमान है ये सौवब इमान की बोली ही बोल रही है ये अभिमान नहीं है, ये एक जनता की आवाज, उस जनता की आवाज को बता रहे हैं, वो उनकी मर्जी वो किस भी बेक से सुन वे हैं, वो उनकी मर्जी उसके एंकार गिन रहे हैं, क्या गिन रहे हैं, लेकिन समाज बता रहे हैं, समाज के लोग तो पजेतर से भी ज्यादा क चर्चा कर रहे हैं लेकिन वो पचेतरे बता रहे हैं लेकिन वो पचेतर से भी ज्यादा चर्चा कर रहे हैं समाज पूरे अरियाने का क्योंकि इसका कार्ण है हमारे मुख्यमंतरीजी ने जो काम किया है मलब 90 विदानसवा किसी विदानसवा ये नहीं देखना वह ये चोटा कि ये तेरा डाई करोड का जो परिवार है ने तेरा अपना है उसमें कोई पार्टी इसको देखने ही नहीं चाहिए अगर सिंगासन पर वो विराजमान जिब से बैठे हैं और ये मनवर लाल जी ने प्रतेक्स प्रेक्टिकल रूप में करके दिखाया है यानि सब का साथ और स विधान नहीं था कम था उन विकेट प्रस्थितियों में भी आपने सुनाओ लड़ा यदि अब यदि लहर है मोदी लहर भी है बारते जनता पार्टी के लहर है और आप तो उस टाइम से लेकर आज तक जो बारते जनता पार्टी ने आपको जिम्मेदारी दी है आपने उस संग्ठन ही करता है कारिय करता करता है संग्ठन की मर्जी होती है संग्ठन से केवल प्रार्थना की जाती है अगर आमें यह मान लें वे अमने यह करना है तो वह गल्त है समुएक ने जो संग्ठन का आता है अमें तो उस पे फूल चुड़ाना है जो भी कमल का फूल लेके आएगा हम उसी विदानसवा से उसका मानस अनुवान करेंगे और जितनी मेनत कर पाएंगे इतनी मेनत करेंगे क्यों मेनत करेंगे कि आज जो इने इस रास्टर को अभी तो बहुत कम हुआ है जो बाकी बचा है जो महापुरसों के अधूरे सुपने जो बचे हैं हमें लग र जी यह निए अच्छे यह नेता जो है ना उन सपनों को पूरा करें ऐसी मेरी बावना और उसी बावना के साथ लगके हमें तो संक्षन कहीं रखे मैं वहीं मस्त रहूंगा मलब संथ हैं आप और संथ हमेंसा मस्त रहता है समाज को अधातिम गयाम से जोड़ता है और समाज के लिए कहीं प्रेड़ना देता है उन्हीं युवाण का निरमान करता है जो उपने पत्स से बटग जाते हैं तो सर अखिल बारतीय श्री जो क्या मंदल का क्या अनम बता आपने पूर बारतीय सरी गीसा संत मामें किन किन राजों में जो ये मंदल कार्य कर रहा है और आपक अखिल वारतिय गिसा संत मामंडल के आठ प्रांतों के अंदर आसरम है जैसे अर्याना में आसरम है, पंजाब में है, पुत्राखंड में है, एमाचल में है, राजस्थान में है, डिल्ली में है, यूपी में है, गुजरात में है, बिहार में है लगबग आठ नो प्रांटों किया उसके अदेख से इसमें हाँ जी तो कितनी जन सिंख्या कितने सरदालो इसके साथ जुड़े हुएं लगबग सरदालों कि संख्या कम से कम बीस के लाग के करीब होगी और हमारा एक अखिल वारती गीसासंत मामडल जो कबीर साथ किसी से थे गीसासंत जी अमेशा जो एने कवीर साब ने मलब अपनी बाणी से समाज को सुगा रहा यहनी किसी को गाली नहीं दे बाणी से जैसे कवीर साब का जनम हुआ तो उस वकत बड़ा आपस में इंदू-मुसलमान का वो था तो केवल बाणी से जो एने यहनी दिसा को समाज की दिसा को बदल देना उसको मोड देना यहने अनेक लोग जो एने इंदू-दरम को छोड़-छोड़ के दूसरे उसमें जा रहे थे और एक बाणी से ही सिक्स्या देके जो एने उसको कंट्रोल करना तो हम ऐसे संग्ठन के जो एने सेवादार भी हैं जो हमारे सत्गुर कबीर साब उनके इसी से गिसा संजी तो हमारे आसरम अमेशा जितने भी आसरम है जैसे नसे से दूर रहना बहुत नसे से दूर रहते समाज की सेवा करना कहीं भी इस किसम का प्राकरति कोई प्रकोप है उसमें बढ़ चड़के इसा लेना तो ये हमारे समाज का जो है हमेशा बुराई में कभी नहीं आते समाज में अच्छे काम करने का काम करते हैं चाहे संस्था कोई स्कूल चिलाने का हो या कोई गव सेवा का कोई माद्न हो या अनेक और सेवा का कोई माद्न हो अपने आज से सेवा करना rahat इसा संग्ठन कई जैसे बाबाओं से मिलता हूँ मैं जो बगवादारी जो होते ह们 वो कई बार क्या होता कि या तो पता नहीं वो एविद्धा है या उनका परसलन है वो गांजा जैसे जो बीडी, तमाखू, हुके, सूटे वो इस परकार का नसा करते हैं वो बगवादारी भी होते हैं वो फिर वो बाबा कहते हैं बिलाए शीव होता था, शीव भी बांग पिता था हम भी बांग पिते हैं रगड़ करके अपनी वासनाओं की पूर्ति करते हैं ऐसा कहीं नहीं लिख्या कि मादेव जी जो एने इस किसम का कोई नसा करते हैं मादेव जी के तो मालिका नाम का इतना नसा था कि जैर पीने के बाद भी असर नहीं हुआ वो मादेव जी बिलकुल और उनका उदान देते हैं तो प्रमात्मा ने ये पंच वोतिक जो चोड़ा दिया है ये प्रमात्मा का रूप प्रमात्मा ने कोई चीज इससे अलग नहीं रखी इसी रूप के अंदर जो ने कोई साइंटिस्ट बन गया कोई बहुत बड़ा ब्यग्यानिक बन गया कोई बहुत बड़ा डॉक्टर बन गया और कोई ऐसा जो ने नेता बन गया जिसने पूरी समाज को तो येक नाराइन का रूप है इस मंदर को इस मानो मंदर को अंदर से सवार के हमने रखना चाहिए इसमें बिकार नहीं आन देने जाए इसमें अगर हम धुमा गेरेंगे नसा गेरेंगे तो उस आसन की पवीतरता कैसे रहेगी जैसे एक मानियन नरिंदर मोदी जी का उधान देंगे कि जिस वकत नवरातरे आते हैं और वो सजन पुरुस वो मापुरुस मातरिक जल के अंदर भी जो एने अपना सरीर को चलाता है तो उन्हें जान लिया इस सरीर को पैचान लिया जान लिया इसलिए पूरे समाज के दरद को जान लिया इसलिए वो सेवा करते है जन जन का आसिर प्रवाद भी इसलिए मिल रहा क्योंकि उन्हें अपने आपको जान लिया जिन्हें अपने आपको जान लिया पूरे जगत को पैचान लिया बहुत बड़ी असर हमारा जो चैनल है ग्राउंड मेडिया इसके मादम से युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे क्योंकि हैं जो नसे की गिरिफ्त में आ रहे हैं तो उनको एक संग्रेस के लिए प्रेडित करना और नसे से दूर रहना हमारे ग्राउंड मेडिया चैनल के मादम से क्या संदेश देंगे सर मैं अपने युवाओं साथियों से जो इने ऐसी प्रार्धना करना चाहूंगा कि प्रमात हैं तो इस स्वास को हमारे युवा साथियों ने विर्था नहीं खोना चाहिए बलके एक-एक स्वास के साथ उने जुड़ना चाहिए कि तेरा करतव क्या है। आप अपने आपके साथ जुड़ जाओगे यहने उस सांस के साथ जुड़ जाओगे कि एक एक सांस मेरा प्रमात्मा की चिंतन में जो है जाना चाहिए और जिस वकत वो अपने आपके साथ जुड़ जाएंगे यह नसे सारे जो है दूर बाग जाएंगे उन नसों में आनंद नहीं है मातर छण मातर मालिया कोई नसा आपने कर लिया थोड़ी देर के लिए जो है ना आप उसमें पड़े रहोगे इस नसे में लेकिन जिस वकत आप प्रमत्मा के नसे को अपने अंदर में उतार लोगे या स्वास के साथ आप जुड़ जाओगे अगर वो नसा आप चड़ा लोगे मेरी युवा सातियों से अपील है फिर आप जीवन में इस समाज में रास्टर में जो करना चाहोगे वो कर गुजरोगी ये कारंटी की बात है मापुरसों ने ऐसा ही किया चय वो भगत सिंग वो अपने आपके साथ जुड़ा पहले अपने आपका धन किया अपने आपके साथ जुड़ा जैसे गुरुगोबिन सिंग के लड़के थे वो अपने आपके साथ जुड़े संसकारों जो मापाप ने उनको संसकार दिये साथ और नो साल की उमर क्या थी मलब रास्टर के लिए एक दिवार के अंदर चिना जाना राखों में पानी भी नहीं आना तो ये उस बारत मा की संतान और यहां का युवा जिसका उदान जो इने विदेशी लोग भी देते हैं तो मेरी उन से अपील हैं कि वो अपने आपको पहचाने जागें और जाग के अपने आपके साथ लागें और अपने आपके साथ लगेंगे तो समाज का भी इत करेंगे मेरी ऐसी अपील बिल्कुल चलिए तो ये थे हमारे साथ विदान सबाख खेतर जो जीन से भारते जन्ता पार्टी हर्याना के उपदाक्स भी रहे हैं स्वामी रागवानजी और समाज के युवाँ हैं हमने इस स्वामी जिसे बात के राजनीतिक कुछ मुद्धे रहे थे कुछ समाजी गतिवी दिया जो उनके मुद्दे रहे हैं तो युवाओं को एक संदेश है कि जैसे स्वामी जो ने बताए कि करांतिकारी बगत सिंग पंडी तराम परशाद विसमिल जैसे संदेश से खराजा जैसे जो उधारने दी हैं कि उनकी तरह बनना चाहिए जिस प्रकार से उन्होंने अपने बला या दास्ट का निर्मान देश का बला नहीं कर सकते हैं तो स्वामी जी का भी युवाओं को संदेश है कि जिस परकार से जब एक युवा यदि नसा करता है वो कुछ टाइम तक ही उसका सोटकट भी दिम बताएं कि वो आनद महसूस करता है लेकिन जो नसे से बाहर नि करम और खास दिगज नेता या खास सक्षित से मुलाकात करवाते हैं तो इसी प्रकार से हमारे जो खास कारिकरम में मुनिरिंतर चलते रहेंगे तमाम जानकारी के लिए आप ग्राउंड मीडिया के साथ जुड़े रही है तब तक ग्राउंड मीडिया के लिए विदानसवा करें और शेयर करें